सभी लोग आंसर की देखेंगे। तो चलिए यहाँ से सेशन शुरू करते हैं। और मैथमेटिक्स में वैसे जो ओवरऑल कुल 40 प्रश्न थे, इनका केवल अभी मैं आंसर दिए दे रहा हूं और उसके बाद इसका कंप्लीट सॉल्यूशन का मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा। तो चलिए यहां से देखते हैं कि जो सबसे पहला सवाल है, यहां से 111 नंबर से शुरुआत है मैथमेटिक्स के, 111 से 150। यदि संलग्न चित्र में पी ए पी बी वृत्त की स्पर्श रेखाएं हैं और एंगल ए पी बी 30 डिग्री है, एंगल ए पी बी कितना है 30 डिग्री, तो इसमें पूछा है ए क्यू बी, ए क्यू बी ये पूछा है। वैसे जब ये 30 डिग्री है तो ये बेशक कितना होगा 150। और यहां से यदि एक जीवा जनरेट कर दें, एक जीवा मतलब ए को बी से मिला दें, तो किसी आधार या जीवा द्वारा जो केंद्र पर कोण बनेगा वो परिधि पर बने कोण का डबल होगा, मतलब ये 75 होगा। कितना होगा 75। यहां पर दूसरा ऑप्शन सही है। चलिए वैसे मैं केवल उत्तर बताते चल रहा हूं, सॉल्यूशन की मैं, अच्छा अभी दूसरा प्रश्न इसी पेज में है। 112 नंबर का जो सवाल है, एक पासे को, एक पासे को एक बार फेंकते हैं, एक पासे को एक बार फेंकते हैं, चार से बड़ी संख्या प्राप्त होने की प्रायिकता 1/3 है, तो चार के बराबर या चार से छोटी संख्या प्राप्त होने की प्रायिकता क्या होगा? तो चार के बराबर या छोटी मतलब एक दो तीन चार, ये चार लेना है, कितने में पासे में कुल छह फेस होते हैं, तो ये कितना बनेगा 2/3, या एक में से यही 1/3 घटा दीजिए, 2/3 उत्तर आपका ऑप्शन कौन सा बनेगा, डी ऑप्शन। तो चलिए प्रश्न संख्या नेक्स्ट देखते हैं। प्रश्न संख्या नेक्स्ट, एक सेकेंड, प्रश्न संख्या तेरहवां है, केवल उत्तर देखते चलिए। लिखा है तीन सेंटीमीटर त्रिज्या वाले अर्धवृत्त के अंदर बने सबसे बड़े त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना है, ये कितना आएगा नौ सेंटीमीटर स्क्वायर। कितना बनेगा नौ सेंटीमीटर स्क्वायर। चलिए एक बार मैं देख लूं कि सब कुछ स्पष्ट सुनाई दे रहा है कि नहीं। चलिए चलिए देखिए, मैथ्स में केवल चार से पांच लॉजिकल प्रश्न हटा दिया जाए, बाकी प्रश्न बहुत अच्छा था। अब ये देखिए यहां पे प्रायिकता के दो सवाल, ये चीजें हालांकि मैंने जो ऑफलाइन क्लासेस थे और शिवम सर ने भी ऑनलाइन क्लास में प्रोबेबिलिटी पार्ट कवर किया हुआ था, तो ये प्रश्न बहुत कठिन नहीं थे। तीन से चार प्रश्न केवल लॉजिकल थे, जिसको आप अभी लॉजिकल जो प्रश्न आएंगे मैं डिस्कशन करूंगा। तो चलिए क्रम से भी देखते रहिए, मैं इसकी पूरी एनालिसिस की भी बात कर रहा हूं। चलिए प्रश्न संख्या नेक्स्ट देखते हैं, एक सौ तेरह हुआ ना। चलिए अच्छा ये उल्टा हो गया।
चलिए प्रश्न संख्या 114वां देखिएगा। चलिए थोड़ा सा तिरछा बन रहा है। यदि x का वैल्यू एक से बड़ा और दो से छोटा है तब इसका वैल्यू क्या होगा? अब इसको आप लॉजिकली देख सकते हैं। X का वैल्यू एक से बड़ा और दो से छोटा, यदि x का मान 1.25 लेके आप हल कर लीजिए परिणाम आ जाएगा, और इसको लेके आप हल करेंगे तो परिणाम दो आएगा इसका। यहां पे आप तर्क कर सकते थे, चूंकि 1.25 लेते तो 1.25 में से 1 घटाते तो 0.25 आता, इसका वर्गमूल 0.5 होता, मल्टीप्लाई 2 करते तो कितना आता, दशमलव पांच का गुणा दो में गुणा करेंगे एक आएगा, और ये x का वैल्यू एक दशमलव दो पांच है तो एक और एक दशमलव दो पांच जोड़ेंगे तो दो दशमलव दो पांच, इसका वर्गमूल 1.5 आएगा इधर से, और जब इसको हल करेंगे तो 0.5 आएगा, दो, दो उत्तर बनेगा। तो ये थोड़ा सा आप लॉजिक भी लगा सकते थे। चलिए प्रश्न संख्या नेक्स्ट एक सौ चौदहवां देखते हैं। 114 नंबर का प्रश्न तो ये बहुत आसान था, आवर्त दशमलव भिन्न के अंतर्गत तेईस दशमलव चार तीन पर बार है, अब इसका वैल्यू क्या होगा? तो तेईस प्लस तिरालीस बटे निन्यानवे, बस यही आपको हल करना था, है ना। तो कितना आएगा, तेईस सौ बीस बटे निन्यानवे आएगा, इसका पहला उत्तर बनेगा 115 का। तो ये सवाल है। तो चलिए देखते हैं आगे प्रश्न संख्या 116वें क्रम को, एक वर्ग के अंतःवृत्त तथा परिवृत्त के क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा? तो वर्ग के अंतःवृत्त और परिवृत्त की जो त्रिज्या में रेशियो होता है one is to root two होता है। तो क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा, आप इसी का वर्ग कर लीजिए, एक दो बनेगा, ऑप्शन इसका तीसरा बनेगा। चलिए प्रश्न संख्या 117वां देखते हैं, केवल आंसर देखते चलिए। 117वां देखते हैं। निम्नलिखित सारणी पर विचार करना है। यहाँ पे प्राप्तांक है और छात्रों की संख्या यहाँ पर दे रखा है, और इसमें कह रहा है कि 10 से ज्यादा तथा 40 या 40 से कम प्राप्तांक वाले छात्रों की प्रतिशत क्या है। तो 10 से अधिक और 40 या 40 के जो कम प्राप्तांक वाले छात्र हैं तो ये कितने हैं, 4 6 10 3 13 है, कितने में, 20 में, तो तेरह बटे बीस गुणा सौ करना था, पैंसठ परसेंट आएगा। इसका आंसर कितना बनेगा, चौथा बनेगा। चलिए मैं आगे बढ़ रहा हूं। देखिए केवल मैं कहूं 4 से 5 प्रश्न हटा दीजिए जो थोड़े लेवल के प्रश्न थे, बाकी प्रश्न <laughs> मैंने काफी देखा आप लोगों के निगेटिव कमेंट बन रहे थे, आप लोग तुरंत धैर्य खो जाते हैं। मतलब एक कंपटीशन, चूंकि ये एक लास्ट लड़ाई, देखिए एक चीज है, कंपटीशन एक लड़ने का विषय है और एक लड़ाई से आप लोग हार मान लें ये अच्छा नहीं लगता। सकारात्मक रहिए, बहुत अच्छा होगा। और यहाँ से मतलब आप लोग पूरी तरीके से मतलब एक सकारात्मक सोच के साथ, हालाँकि जिनका काफी लोगों का पेपर बहुत अच्छा हुआ है, कुछ लोगों का गड़बड़ हुआ है, लेकिन एक चीज समझिएगा, अपने आप को बिल्कुल सकारात्मक लेते हुए आगे की तैयारी के लिए बिल्कुल बने रहिए। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। हम सभी लोग प्रश्न, अच्छा प्रश्न संख्या नेक्स्ट है 118 नंबर का। कॉस इनवर्स पांच बटे तेरह, सॉरी साइन इनवर्स पांच बटे तेरह है और प्लस कॉस इनवर्स तीन बटे पांच है। निम्न में से किसके बराबर होगा? इसको जब आप लोग हल करेंगे तो यह आएगा टेन इनवर्स तिरसठ बटे कितना आएगा, सोलह आएगा। तो आंसर अभी देखते चलिए, मैं इसका कंप्लीट सोल्यूशन का एक वीडियो बन, बना, वो सॉरी अभी इस पर एक प्रश्न और था, 118 नंबर हुआ है ना, चलिए देखते हैं। नहीं नहीं पेज चेंज करना है। चलिए 119 नंबर का सवाल है, थ्योरेटिकल सवाल है। चतुर्भुज की, अच्छा थोड़ा और बड़ा कर ले, चतुर्भुज की रचना करने के लिए न्यूनतम कितने स्वतंत्र आंकड़ों की आवश्यकता होती है? इसमें लिखा है कि कितने, देखिए स्वतंत्र त्रिभुज की रचना के लिए न्यूनतम कितने स्वतंत्र आंकड़ों की आवश्यकता होती है। वैसे आंकड़े तो देखा जाए तो कुल पांच आंकड़े एक चतुर्भुज की रचना के लिए माने जाते हैं, लेकिन उन पांच में न्यूनतम चार भी हो तो चतुर्भुज की रचना कर सकते हैं, क्योंकि यहां न्यूनतम पूछा है इसलिए पांच नहीं बल्कि कितना होगा, चार होगा। पांच नहीं बल्कि कितना होगा, चार। यदि न्यूनतम शब्द हटा देता तो उत्तर कितना बनता, पांच। चलिए 120 नंबर है, संख्याओं करड़ी में दशमलव नौ है और ये दशमलव दशमलव नौ है, थोड़ा सा विजिबिलिटी कम है, और ये दशमलव नौ का स्क्वायर है, दशमलव नौ का क्यूब है। इनमें जो सबसे बड़ी होगी, चूंकि जब पॉइंट में होगा तो जितनी घातें बड़ी होगी उसका वैल्यू उतना कम होता जाएगा, तो ये तो बहुत कम होगी, ये उससे कम होगी, ये उससे कम, लेकिन इसका वैल्यू सबसे ज्यादा है, रूट में होगा कितना, पॉइंट नाइन। चलिए अब नेक्स्ट में आगे में चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न हम सभी लोग देखें। प्रश्न संख्या 121 के लिए n के कितने वास्तविक मानों के लिए समीकरण समीकरण a पे घात two n square plus two बराबर वन होगा। अच्छा ये बराबर वन तभी आएगा जब ये घात की वैल्यू कितनी बनेगी, जीरो। भाई आधार पर घात शून्य हो तो परिणाम एक होता है, मतलब ये बराबर में एक तब आएगा जब ये घात जीरो बनेगा, मतलब two n square plus two को जीरो के बराबर दिखा देना, परिणाम आ जाएगा, मतलब two n square plus two इसको जीरो के बराबर दिखाना।
तो n का वैल्यू रूट के अंतर्गत माइनस वन आएगा, इमेजिनरी काल्पनिक संख्या बनेगी, तो मतलब इसका हल संभव है, इसका हल संभव नहीं होगा, मतलब शून्य होंगे, क्योंकि यहाँ पर जो n बनेगा n के कितने वास्तविक मान के लिए, तो n परिभाषित नहीं होगा, वो काल्पनिक बनेगी। चलिए प्रश्न संख्या नेक्स्ट देखते हैं। दो संकेंद्री वृत्तों की त्रिज्याओं का डिफरेंस दो है, मतलब त्रिज्याओं का अंतर कितना है दो, R one minus R two बराबर दो है, और इसमें संकेंद्री वृत्त मतलब दोनों के जब केंद्र एक ही होते हैं। और आगे लिखा है कि और उनके एक दूसरे को बाह्यतः स्पर्श करने पर उनके केंद्रों के बीच की दूरी आठ है, मतलब जब बाह्यतः स्पर्श करेंगे तो इनके केंद्रों के बीच की दूरी कितनी है आठ, मतलब R one plus R two बराबर आठ है और R one minus R two बराबर कितना है दो। हल करेंगे तो बड़े वृत्त की त्रिज्या पांच आएगा, ये आपका आंसर बनेगा। कितना आएगा पांच। चलिए बस थोड़ा सा समय दीजिएगा। अच्छा ठीक ठीक ठीक, चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। प्रश्न संख्या 123 है। यदि x पर घात कितना है थ्री एन प्लस वाई पर घात three n comma x plus y से विभाजित हो सकती है केवल कब? हम सभी जानते हैं a पर घात n प्लस b पर घात n यदि लिखा है तो इसका एक गुणनखंड a प्लस बी होगा, मतलब ये जैसे x प्लस वाई है तब जब घाते विषम हो, तो यहाँ पे घाते विषम होगी तो n का वैल्यू क्या रखना होगा, धनात्मक विषम में रखना होगा, जैसे एक तीन पांच इस तरीके से। तो यहाँ पर ऑप्शन जो बनेगा वो होगा n केवल धनात्मक विषम पूर्णांक हो, ये आंसर बनेगा। चलिए 124 नंबर का सवाल देखते हैं जो नेक्स्ट प्रश्न है। समीकरण दिया है x माइनस एक बटे एक्स स्क्वायर माइनस नौ बराबर तीन माइनस एक बटे एक्स स्क्वायर माइनस नौ के वास्तविक हलों की संख्या। इसमें वास्तविक हलों की संख्या कितनी होगी, तीन होगी, मतलब ऑप्शन जो बनेगा वो क्या बनेगा, दो बनेगा। चलिए नेक्स्ट का देखते हैं, केवल उत्तर देखते चलिए। नेक्स्ट देखते हैं। चलिए प्रश्न दिया है कि यदि x माइनस वाई और x माइनस टू एक्स व्यंजक x cube minus three x square y और plus lambda x y cube नहीं y स्क्वायर और प्लस म्यू वाई क्यूब के दो गुणनखंड हैं तो अच्छा यदि इसके दो गुणनखंड क्रमशः x माइनस वाई और x माइनस टू एक्स है तो हमने कहा था कि भाजक को जीरो के बराबर रखिएगा तो x बराबर y का वैल्यू यहाँ पर सेट करेंगे तो एक समीकरण बनेगा, और जब y माइनस टू एक्स बराबर ज़ीरो करेंगे तो y बराबर टू एक्स यहाँ पर रखेंगे तो यहाँ से दो समीकरण बनेंगे। जब इसको हल करेंगे तो ये लेमडा बराबर ग्यारह बटे चार और म्यू बराबर माइनस तीन बटे चार, यह परिणाम मिलेगा। यहाँ पे क्या परिणाम मिलेगा ये। चलिए प्रश्न संख्या नेक्स्ट देखते हैं। 126 से दिए गए चित्र में दर्शाए गए छायांकित क्षेत्र का क्षेत्रफल कितना होगा यदि वृत्त की त्रिज्या 42 सेंटीमीटर है और एंगल ए ओ बी 120 डिग्री है, तब इसमें देखें छायांकित भाग का क्षेत्रफल क्या होगा। पहले इस त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालेंगे, इसमें से त्रिभुज का क्षेत्रफल को क्या करेंगे, माइनस करेंगे, तो इसका हल करने पर परिणाम जो आएगा वो आएगा 21 ब्रैकेट में 88 माइनस इक्कीस करड़ी में 3 सेंटीमीटर स्क्वायर, यह परिणाम बनेगा। चलिए प्रश्न संख्या नेक्स्ट का आंसर देखते हैं। 127 नंबर का जो सवाल है, ये जैसे 125 नंबर का सवाल था बिल्कुल वैसे ही है। यह भी गुणनखंड प्रमेय से है, शेषफल प्रमेय से। इसमें लिखा है कि P तथा Q का मान क्या होगा जब P x cube plus x square minus two x minus q x minus one तथा x प्लस वन से पूर्णतः विभाजित होता है। पूर्णतः विभाजित होता है का मतलब यह है कि इस व्यंजक के दो गुणनखंड x माइनस वन और x प्लस वन है। तो यहां भी x माइनस वन को बराबर जीरो दिखाइए, x का वैल्यू वन मिलेगा, यहां रख दीजिए, एक समीकरण बन जाएगा। और एक बार x बराबर माइनस वन रखेंगे, जब इसको हल करेंगे तो कितना आएगा, कितना आएगा, इसको जब हल करेंगे तो p और q के मान क्या होंगे, p और q के मान क्या होंगे, इसका उत्तर क्या बनेगा। चलिए इसको थोड़ा सा, जैसे x का वैल्यू वन रखेंगे तो ये p बनेगा प्लस x का क्यूब, x का स्क्वायर है माइनस टू और माइनस क्यू बराबर जीरो बनेगा, मतलब p माइनस क्यू बराबर कितना आएगा, वन आएगा। एक समीकरण यहां से बन जाएगा। और एक बार x बराबर माइनस वन रखेंगे तो ये बनेगा माइनस p और प्लस x का स्क्वायर है ना, तो x का जब स्क्वायर है तो ये बनेगा माइनस वन का स्क्वायर करेंगे वन बनेगा, और माइनस टू एक्स का वैल्यू माइनस वन रखेंगे तो प्लस टू बराबर क्यू, मतलब यहां से बनेगा p प्लस क्यू बराबर तीन, p प्लस क्यू बराबर तीन। और इसको हल कर लीजिएगा तो टू पी बराबर चार, मतलब p का वैल्यू आएगा दो और q का वैल्यू एक, तो इसका तीसरा बन रहा है, तीसरा बनेगा। चलिए इसका तीसरा बनेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या नेक्स्ट का केवल आंसर देखते चले।
यदि कोई मालिक अपने कर्मचारियों की संख्या दस अनुपात नौ के अनुपात से कम करता है और उनके वेतन को ग्यारह अनुपात बारह के अनुपात से वृद्धि करता है तो दोनों के खर्च का रेशियो क्या बनेगा? चलिए बताइए कितना होगा? कितना? ग्यारह धाम एक सौ दस, बारह नवा एक सौ आठ। रेशियो इसका बनाएँगे कितना? पचपन चौवन बनेगा। कितना बनेगा? पचपन और चौवन। चलिए कितना? पचपन चौवन का रेशियो बनेगा, यह होगा तीसरा। चलिए कितना बनेगा? हाँ 128 का बनेगा सी, पचपन चौवन का रेशियो बनेगा। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न संख्या नेक्स्ट है, ए प्लस बी अनुपात बी प्लस सी अनुपात सी प्लस ए बराबर छह सात आठ का रेशियो दिया है और ए बी सी का योग चौदह है, तो ए अनुपात बी अनुपात सी क्या होगा? तो ए प्लस बी बराबर छह के एक समीकरण बना, बी प्लस सी बराबर सात के और सी प्लस ए आठ के। जब इसको हल करेंगे तीनों समीकरण को जोड़कर तो सात पांच नौ का मेरे ख्याल से रेशियो बनेगा। कितना बनेगा? सात पांच नौ का। यह आपका आंसर बनेगा सात पांच और नौ का। अच्छा सिंह स्मृति सर, इसमें वास्तविक हलों की संख्या पूछा है न कि मान। तो हल तो बनेंगे नहीं, चूंकि वहां पर क्या हो जाएगा, एन की वैल्यू जो होगी वह एक इमेजिनरी बन जाएगी, जो पिछला सवाल था काल्पनिक संख्या बनेगी, और काल्पनिक सवाल बनेगी तो हल तो निकलेगा ही नहीं, तो उसमें उत्तर वही होगा। चलिए आगे देखते हैं प्रश्न संख्या नेक्स्ट। एक सौ उनतीस हो गया ना, ठीक, पेज चेंज करना है। चलिए चलिए ये छोटा और आसान सवाल था, पूरा पढ़ पढ़ पा रहे हैं। दिए गए चित्र में वृत्त का केंद्र ओ है, एंगल ए ओ बी साठ है, तो ए ई बी बताना है, ये बताना है। अच्छा यदि जीवा बना दें, ये साठ है तो इधर कितना बन जाएगा, तीस बन जाएगा, तो ये तीस बनेगा तो ये चक्रीय चतुर्भुज बनेगा, तो ये सामने एक सौ पचास बनेगा। ये पहला ऑप्शन आएगा ए। चलिए कितना आएगा, पहला ऑप्शन इसका बनेगा, क्योंकि आधार या जीवा द्वारा केंद्र पर परिधि पर बने कोण का डबल होता है, तो तीस है तो ये कितना आएगा, एक सौ पचास आएगा, क्योंकि चक्र चक्रीय चतुर्भुज होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट का। एक व्यक्ति अपने सामान को उसके क्रय मूल्य से तीस परसेंट ज्यादा अंकित अधिक रखता है और जो प्रिंट रेट है उस पर तीस परसेंट की डिस्काउंट देता है, बट्टा देता है, तो लाभ या हानि परसेंट क्या होगा, तो नौ परसेंट का हानि आएगा। प्लस तीस माइनस तीस माइनस तीस गुणा तीस बटे सौ कितना आएगा, नौ परसेंट की हानि। बीजीय व्यंजक दिया है x minus A into x minus B होते हुए ए बी सी होते हुए जेड तक है का, इसका घात पूछा है क्या होगा, तो इसका घात क्या बनेगा, इसका घात 26 बनेगा।
कितना घात बनेगा? 26। ए टू जेड के लेटर्स जो होंगे वही घात में आएंगे। तो चलिए देखते हैं प्रश्न संख्या नेक्स्ट। यदि अल्फा बीटा समीकरण में x square minus p x plus r बराबर जीरो के मूल हों तथा अल्फा बाई टू और टू बीटा समीकरण इसके मूल हों तो आर का वैल्यू क्या होगा? तो आर का वैल्यू जो होगा इसमें क्या बनेगा? इसका बनेगा दूसरा। जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो इसमें दो बटे नौ within bracket two P minus Q into two Q minus P का कॉम्बिनेशन बनेगा। चलिए 134 नंबर का सोल्यूशन देखते हैं। अच्छा, 134 नंबर के प्रश्न पर अभी मैं मेरे तरफ से अभी इसको स्टार लगा के छोड़िएगा, जब मैं सॉल्व कराऊंगा तो इसके आंसर पर, क्योंकि यहां पर बराबर ए है, ए बर, अ, मतलब बराबर ए सत्य है, तो यदि मैं मान लिया मैं दोनों पक्षों में दो से भाग करूं, मतलब cos A cos B plus sine A sine B तो बन जाएगा, लेकिन यहां पर बराबर जो ए दिया है ये इस पर एक डाउट बना है, तो अभी मेरे तरफ से इस पर स्टार लगाए रखिएगा, जब मैं अभी सॉल्व कराऊंगा तो इस पर डिस्कशन करेंगे। चलिए प्रश्न संख्या 135 देखते हैं, 134 पर भी स्टार लगाए रखिएगा। चलिए प्रश्न संख्या 135 के लिए देखते हैं। चलिए पेज चेंज कर लें। चलिए प्राप्तांक एक तरफ दिया है, विद्यार्थियों की संख्या 10 से कम 20 से कम, इस तरीके से आगे विद्यार्थियों की संख्या है। लिखा है कि उपर्युक्त सारणी के आधार पर यदि 20 से 30 वर्ग अंतराल की बारंबारता P है और 40 से 50 की जो बारंबारता है वो Q है, तो P और Q का डिफरेंस क्या होगा? तो आप लोग जब 20 से 30 में देखेंगे तो यहां पे देखिए ते-, अ, सात तेरह छह का यहां बनेगा, और 40 से 50 में जब देखेंगे तो इसकी जो, अ, फ्रीक्वेंसी बनेगी 16 21, मतलब 5 का डिफरेंस, 6 और 5 का डिफरेंस लेना है, क्योंकि P और Q का अंतर पूछा है, तो ये 3 मतलब इसका आंसर 1 बनेगा। इसका आंसर कितना बनेगा? 1। चलिए अभी उत्तर देखते चले। प्रश्न संख्या 136, यदि वर्ग समीकरण x square minus p x plus चौवन बराबर जीरो के ऋणात्मक मूल दो तीन के अनुपात में हो। अच्छा देखिए, धनात्मक यदि सेंस होता तो p का मान यहां चौदह निक-, सॉरी पंद्रह निकलता, p का मान कितना निकलता? पंद्रह, लेकिन यहां पर ऋणात्मक मूल दिया है तो यहां पर माइनस पंद्रह आएगा सॉल्व करने पर। चलिए अगला सवाल देखते हैं। यदि किन्हीं दो संख्याओं a और b का सा-, समांतर माध्य दिया है, सॉरी a और b का समांतर माध्य और गुणोत्तर माध्य बराबर है, तो इसमें संबंध क्या होगा? तो a बराबर b होगा। एग्जैक्ट देखा जाए इसका समांतर माध्य A plus B by two बराबर गुणोत्तर माध्य रूट ए बी होगा। हल करेंगे तो ए बराबर, सॉरी, ए बराबर बी आएगा, ये पहले का लगा हुआ है, इसका दूसरा पार्ट बनेगा ए बराबर बी के लिए। चलिए देखते हैं प्रश्न संख्या नेक्स्ट। तीन बिंदुओं दिए गए हैं ओ ए बी के निर्देशांक जीरो कामा जीरो है, जीरो तीन और पांच कामा जीरो है। इसमें त्रिभुज के परिवृत्त का केंद्र और रेडियस ये पूछा है क्या होगा। तो यहां एक समकोण त्रिभुज बनेगा, चूंकि यहां पर एक मूल बिंदु जीरो कामा जीरो लेंगे और एक जब जीरो, जीरो कामा तीन लेंगे तो यक्स जीरो होगा, वाई कितना आएगा तीन आएगा, और जब पांच कामा जीरो लेंगे तो एक दो तीन चार पांच ये आएगा। तो ये एक समकोण त्रिभुज बनेगा चूंकि एक मूल बिंदु है। और समकोण त्रिभुज का जो कर, अ, अ, परिकेंद्र होता है वो कर्ण का मध्य बिंदु होता है। कर्ण का मध्य बिंदु मतलब इन दोनों के जो बीच की दूरी होगी उसका आधा होगा। तो आप सीधा कितना करेंगे, आएगा पांच, हल करेंगे पांच बटे दो कामा तीन बटे दो, ये हो जाएगा परिकेंद्र और रेडियस से बनेगा दूसरा। इसका आंसर जो बनेगा वो कौन सा बनेगा, इसका दूसरा बनेगा। चलिए प्रश्न संख्या नेक्स्ट का आंसर देखते हैं। चलिए प्रश्न संख्या नेक्स्ट का उत्तर देखें। चलिए दो सिक्के एक साथ उछालने पर एक भी हेड न आने की प्रायिकता क्या होगी। तो हेड आने की प्रायिकता निकालकर वन में से माइनस कर दीजिएगा। तो दो सिक्के उछालेंगे तो टोटल वे कितने बनेंगे, चार, और इसमें जो हेड आएगा वो तीन होगा। तो ये हेड आने की प्रायिकता है और ना आने की प्रायिकता वन में से घटाएंगे तो ये आएगा वन बाई फोर। चलिए आगे देखते हैं प्रश्न संख्या नेक्स्ट, इसका वन बाई फोर बनेगा। 140 नंबर लिखा है कि यन का वैल्यू जीरो से बड़ा और एक से छोटा है, तो कौन सा कथन सही नहीं है। चलिए अच्छा, यन का वैल्यू ए, एक से छोटा लेना है और जीरो से बड़ा, मतलब दशमलव वाली ही कोई संख्या होगी, और दशमलव वाली संख्या में जितनी घात बढ़ाएंगे उसकी वैल्यू उतनी ही कम होती जाएगी। तो ये तो केवल लॉजिकली देख सकते हैं। तो यहां पर डेफिनेट जो होगा इसमें कौन सा कथन सही नहीं है ये बताना है। तो जितनी घात बढ़ाएंगे उतनी ही वैल्यू छोटी होती जाएगी। तो यहां पर दूसरा, चूंकि यन पर घात सौ ये कभी भी एक से बड़ा नहीं हो सकता, एक से हमेशा छोटा ही आएगा, क्योंकि जो यन का वैल्यू होगा वो एक और जीरो के बीच मतलब दशमलव वाली संख्या लेंगे, तो जब घात बढ़ाते जाएंगे तो वैल्यू क्या होती जाएगी, घटती जाएगी। तो ये कभी भी एक से बड़ा नहीं हो सकता, तो इसमें यही सही नहीं है, बाकी सब सही होंगे। तो ये केवल लॉजिक का विषय था। चलिए आगे देखते हैं प्रश्न संख्या 141 के लिए।
हाँ, 141 वाले प्रश्न में, 141 वाले प्रश्न में ध्यान देना, लिखा है टू पर एक्स बराबर थ्री पर वाई बराबर छह पर प्लस जेड है। अब इसमें माइनस एक बटे एक्स प्लस एक बटे वाई प्लस एक बटे जेड का वैल्यू क्या होगा? यदि इन सबको कांस्टेंट लेके हल करेंगे, दो पर एक्स बराबर तीन पर वाई बराबर छह पर जेड, यदि इन सबको बराबर कांस्टेंट के लिए, मतलब दो पर घात एक्स बराबर के लेंगे तो दो बराबर हो जाएगा के पर घात एक बटे एक्स। इसी तरीके से तीन पर घात वाई बराबर के लेंगे तो तीन बराबर हो जाएगा के पर एक बटे वाई, और छह पर जेड बराबर के लेंगे तो छह बराबर कितना हो जाएगा के पर एक बटे जेड। और चूंकि दो गुणा तीन बराबर छह होता है, जब इसको हल करेंगे दो गुणा तीन बराबर छह, क्योंकि दो तीन छह में संबंध रखना है, तो दो का वैल्यू के पर वन बाई एक्स और इसका के पर वन बाई वाई बराबर छह पर क्या, ये के पर वन बाई जेड होगा। लेकिन जब इसको हल करिएगा, जब इसको हल करेंगे तो एक बटे एक्स प्लस एक बटे वाई बराबर एक बटे जेड आएगा, मतलब इसका परिणाम जो बनेगा ये बनेगा इतना बराबर जीरो, ये बनेगा। लेकिन इसमें जो प्रश्न पूछा माइनस एक बटे एक्स प्लस एक बटे वाई प्लस एक बटे जेड, तो इसमें अच्छा रेड लेना है, एक सेकेंड। देखिए जब इसको हल करेंगे तो एक बटे एक्स प्लस एक बटे वाई माइनस एक बटे जेड बराबर जीरो आएगा, और इसमें माइनस एक बटे एक्स प्लस एक बटे वाई प्लस एक बटे जेड, ये फाइंड आउट नहीं होगा। मेरे ख्याल से प्रश्न में इस पर एरर बन सकता है, क्योंकि ये माइनस यहां नहीं बल्कि यहां बनना चाहिए था, क्योंकि बाकी और एंगल से इसका परिणाम नहीं निकलेगा। तो एक बटे एक्स प्लस एक बटे वाई माइनस एक बटे जेड बराबर जीरो होगा। तो इस पर भी आप लोग क्वेश्चन मार्क लगा दीजिएगा, क्योंकि इस प्रश्न पर मेरे ख्याल से पूरी तरीके से आपत्ति होगी, क्योंकि जब इसको हल करेंगे तो शत प्रतिशत एक बटे एक्स प्लस एक बटे वाई माइनस एक बटे जेड बराबर ये जीरो मिलेगा। क्योंकि देखिए जब आप इसको कांस्टेंट लेंगे, जब दो पर घात एक्स बराबर के लेंगे तो दो बराबर कितना आएगा, एक्स उधर जाएगा तो के पर घात एक बटे एक्स। जब तीन पर वाई बराबर के लेंगे तो तीन बराबर के पर एक बटे वाई आएगा, और छह पर घात जेड बराबर के लेंगे तो छह बराबर के पर एक बटे जेड आएगा। अब दो तीन और छह में संबंध रखना हो तो गुणा करके रख सकते हैं, दो गुणा तीन बराबर छह। अब दो का वैल्यू के पर एक बटे एक्स रखना, तीन का वैल्यू के पर एक बटे वाई और छह का वैल्यू के पर एक बटे जेड। तो जब इसको हल करेंगे तो जानते हैं गुणा करते समय आधार समान हो तो घातें जुड़ती हैं, तो ये बनेगा बराबर के पर एक बटे जेड बनेगा। अब दोनों पक्ष बराबर है, दोनों के आधार समान है तो घातें भी बराबर होंगी, मतलब एक बटे एक्स प्लस एक बटे वाई बराबर एक बटे जेड बनेगा और एक बटे जेड इधर आएगा तो माइनस होगा। इसलिए इस प्रश्न पर आपत्ति बनेगी, चूंकि ये माइनस यहां नहीं बल्कि यहां लगना चाहिए और तब परिणाम जीरो होता। हालांकि इसको भी क्वेश्चन मार्क बना दीजिएगा। बाकी सारे प्रश्न में कहीं क्वेश्चन मार्क का विषय नहीं है, बाकी सब ठीक प्रश्न है। प्रश्न संख्या नेक्स्ट देखते हैं। यदि दो संख्याओं का गुणनफल बत्तीस है और संख्याओं का औसत छह है, तो दो संख्याएं हैं, मान लिया यक्स और वाई, दोनों का औसत छह है, दोनों का औसत छह है तो इसका योगफल बारह आएगा, यक्स प्लस वाई बराबर बारह आएगा, और दोनों का गुणनफल दिया है बत्तीस है, यक्स इंटू वाई बराबर बत्तीस है। अब आपसे पूछा है कि इनके घनों का योगफल मतलब x cube plus y cube पूछा है। अब इसको जब आप लोग हल करेंगे, मतलब इसके दोनों पक्षों का घन करके बना के हल करना, तो डेफिनेट यहां पर जो परिणाम आएगा वो कितना आएगा, पांच सौ छिहत्तर आएगा। इसका आंसर बनेगा दूसरा। चलिए देखते हैं अगला जो प्रश्न है इसका आंसर क्या होगा। प्रश्न संख्या एक सौ तिरालीस के लिए इसमें ए बी प्लस सी डी दिया है, तो आप जानते हैं कि जैसे बाह्य बिंदु से वृत्त पर जो स्पर्श रेखाएं होती है उसकी लंबाई बराबर होती है। इस सिद्धांत से जब आप हल करेंगे तो ए बी प्लस सी डी का जो वैल्यू आएगा वो आएगा A D plus B C. क्या आएगा, A D plus B C आएगा। तो इसका जो परिणाम होगा A B plus C D का वो होगा A D plus B C. चलिए मैं इसका जो कंप्लीट सोल्यूशन है मैं प्रोवाइड कर दूंगा आप लोगों को। चलिए देखते हैं प्रश्न संख्या जो नेक्स्ट है, sine theta minus cos theta का अधिकतम मान, sine theta plus cos theta का जो मैक्सिमम वैल्यू होता है वो होता है root A square plus B square. यदि A sine theta plus B cos theta है तो इसका जो मैक्सिमम वैल्यू होता है वो होता है कितना, root A square plus B square. तो रूट में one square plus minus one का स्क्वायर मतलब एक का स्क्वायर प्लस एक का स्क्वायर मतलब दो आएगा, करली में दो, इसका बनेगा कौन सा, चौथा। A sine theta plus B cos theta का यदि स्ट्रक्चर है तो इसका जो मैक्सिमम वैल्यू होगा वो क्या होगा, root A square plus B square. तो बी का वैल्यू माइनस वन बनेगा, तो ए एक का स्क्वायर प्लस माइनस एक का स्क्वायर तो एक प्लस एक दो, मतलब ये बनेगा। चलिए आगे देखते हैं, ये वर्क एंड टाइम का बहुत छोटा सवाल है।
21 मजदूर किसी दीवार को 25 दिन में बना सकते हैं, तो यदि 14 मजदूर और लगा दिए जाएं, मतलब 21 मजदूर हैं, यदि 35 हो जाएं तो कार्य कितने दिन में पूरा हो जाएगा, कितना आएगा, 15 दिन आएगा इसका आंसर। तो ये एक आसान सा सवाल था। चलिए हम लोग अगला सवाल देखते हैं 146 के लिए। 146 में पूछा गया है कि समीकरण x square plus mod x minus छह बराबर जीरो, इसमें पूछा है कि वास्तविक मूलों का योग क्या होगा, तो इसमें मूलों का योग चार आएगा, मतलब ऑप्शन जो बनेगा 146 का वो क्या बनेगा, तीसरा बनेगा। चलिए चलिए आगे देखते हैं, बिल्कुल वही सवाल है, a sine theta plus b cos theta का मैक्सिमम वैल्यू क्या होता है। तो पहले इतना निकाल लीजिए, मैंने कहा root a square plus b square, तो रूट ए स्क्वायर करेंगे तो दो का स्क्वायर चार बनेगा, प्लस बी स्क्वायर चार का स्क्वायर कितना, सोलह, तो सोलह ये चार का स्क्वायर करना है, तो सोलह और चार बीस, मतलब दो करड़ी में पांच इसका आ गया और प्लस करड़ी में तीन, तो दो करड़ी में पांच और प्लस तीन, ये बनेगा इसका चौथा बनेगा। तो एक ही कॉन्सेप्ट पर दो दो सवाल पूछ लिया गया था मैक्सिमम मिनिमा का। 148 नंबर का सवाल देखते हैं। एक वृत्त की जीवा इसकी त्रिज्या के बराबर है, वृत्त की जीवा जो है इसकी त्रिज्या के बराबर है, इस जीवा के द्वारा वृत्त के लघु चाप के किसी भी बिंदु पर आंतरिक कोण क्या है। जैसे ये वृत्त है और इसमें कह रहा है कि वृत्त की जो जीवा है वो त्रिज्या के बराबर है, जैसे ये जीवा ए बी है तो यह वृत्त की त्रिज्या के बराबर है, मतलब ये, मतलब इसकी जो जीवा की लंबाई है इसकी त्रिज्या के बराबर है, मतलब ये समबाहु त्रिभुज बना, तो समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक अंतःकोण साठ होगा। यदि इसके दीर्घ खंड में बना कोण पूछा होता तब तो तीस हो जाता, जैसे इसमें दीर्घ खंड में कोण पूछा गया होता तो ये कितना हो जाता, तीस। लेकिन लघु खंड में जब कोण पूछा गया है तो इसका मतलब यहां पर कोई बिंदु होगा, ये कोण पूछा है तो ये चक्रीय चतुर्भुज बनेगा, आमने सामने का योग कितना होगा 180, मतलब ये तीस है तो ये 150 बनेगा, 150 आएगा किसमें, चौथे में आएगा। और चलिए देखते हैं एक सौ उनचास नंबर का जो सवाल है, ये भी मेंसुरेशन का एक छोटा सा सवाल था। एक शंकु और एक अर्धगोले के समान आधार है और समान आधार है और समान आयतन है, शंकु की ऊंचाई और गोले की ऊंचाई में जो रेशियो बनेगा वो दो एक का रेशियो बनेगा, इसका आंसर ये बनेगा। चलिए आगे देखते हैं, इसका लस, ये तो बहुत छोटा सवाल था, इसका लस कितना आएगा, बीस बटे तीन आएगा, एक सौ पचास नंबर का। चलिए ये आपके मैथमेटिक्स के जो चालीस प्रश्न थे इनका ये पूरा लेखा जोखा था।
तो अच्छा, इसमें तीन से चार सवाल बिल्कुल एकदम लॉजिकली थे। हाँ, मैं ये इनकार नहीं कर सकता कि इसमें चार से पांच प्रश्नों के लेवल बहुत अच्छे थे, लेकिन आप लोग निराश नहीं होइएगा। और कंपटीशन एक लड़ाई है और कभी-कभी एक कंपटीशन से या एक लड़ाई से हार मान लेते हैं, काफ़ी निगेटिव कमेंट करने लगते हैं। तो एक अच्छे विद्यार्थी आप सभी लोग हैं और एक अच्छे विद्यार्थी की ये कहीं से भी पहचान। तो केवल मैंने कहा कि आप लोग एक अच्छे विद्यार्थी हैं और एक अच्छे विद्यार्थी की पहचान है हमेशा हर स्थिति परिस्थिति के लिए तत्पर रहना। और यह ये भी, ये भी नहीं समझना कि ये कहीं मेरी भी अंतिम लड़ाई थी। हम लोगों को अभी मिलकर काफी वर्क करने हैं, तो अपने आप को बिल्कुल सकारात्मक रखिए। कंपटीशन में कहीं एक पहलू थोड़ा उन्नीस बीस हो जाए तो थोड़ा सा धैर्य जरूर रखें। हम लोग आपके लिए आगे भी, मतलब अभी भी तत्पर हैं, आगे भी रहेंगे, तो किसी तरीके से निराश नहीं हुई है। आगे के लिए काफी लोगों का बहुत अच्छा स्कोर बना हुआ है, कुछ लोगों का थोड़ा सा अभी मैसेज काफी, अ, मतलब आया कि थोड़ा सा गड़बड़ हुआ, तो अपने आप को बिल्कुल पॉजिटिव रखना, धैर्य से आगे की तैयारी करते रहिए। आप लोगों की सफलता के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं। मैं सेशन अपना रोक रहा हूं, अभी साइंस के लिए, अ, सर जुड़ रहे हैं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। बस थोड़ा सा वेट करिए, तीस सेकंड, आपका, अ, जो साइंस भाग के आंसर की हैं जारी हो रहे हैं। अतुल सर आ चुके हैं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.
हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का चंद्रा इंस्टीट्यूट के ऑनलाइन क्लास में दोस्तों एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। ठीक है, तो कैसा लगा पेपर आज का आपको, ये आप सभी लोग एक बार कमेंट करके बताइए। ठीक है, आप सभी लोगों के कुछ कमेंट्स को मैंने यहां पर देखा था और उस कमेंट्स देखे, कोई भी जो आपका प्रश्न का सीरीज था, मैं कह सकता हूं कि ये थोड़ा बहुत आउट ऑफ सिलेबस गया था, लेकिन मैंने आपको कुछ चीजें पहले ही बता दिया था, जैसे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का पूरा सीरीज मैंने आपको बताया था, तो वो सारी चीजें आपके एग्जामिनेशन में आई हैं। तो इन सब चीजों के बारे में आज हम लोग ज्यादा बात नहीं करने वाले हैं, ठीक है। और आइए हम लोग सीधा आंसर पर आते हैं। देखिए, प्रश्न पूछा गया है कि निम्नलिखित में से शून्य द्विध्रुव आघूर्ण यानी कि डाइपोल मोमेंट ठीक है, तो यहाँ पर आपका जो विकल्प सही होगा वो होगा बी एफ थ्री, ठीक है, यानी कि यहाँ पर बच्चों आपका बी एफ थ्री सही होगा, ठीक है। नेक्स्ट है बावन नंबर में परमाणु क्रमांक और आवर्त सारणी में स्थिति को ध्यान में रखते हुए इन तत्वों के बढ़ते धात्विक लक्षण का सही क्रम। आपको बताया गया था कि जब हम पीरियड में लेफ्ट टू राइट जाती हैं तो मेटालिक कैरेक्टर आपका डिक्रीज करता है और नॉन मेटालिक कैरेक्टर आपका इंक्रीज करता है, ये आपको बताया गया था। आप ऐसी चीजों के बारे में ये कभी नहीं कह सकते हैं कि नहीं बताया गया है, इसका पूरा आपको प्रूफ दिया जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर बच्चों आपका चौथा वाला विकल्प सही होगा, ठीक है, चौथा वाला विकल्प। तिरपन नंबर में प्रश्न पूछा गया है कि फोटोकेमिकल स्मॉग का मुख्य अवयव होता है, तो फोटोकेमिकल में एक और दो दोनों सही होगा, यानी कि पैन भी होता है, पेरोक्सी एसिटिल नाइट्रेट और NO2 गैस दोनों यहाँ पर आपका सही होगा, तीसरा वाला विकल्प। चौवन नंबर में बच्चों पूछा गया है कि मैथ मिथमोग्लोबिन एनीमिया, ठीक है, मैथ हीमोग्लोबिन एनीमिया में आपका कौन सा, मतलब किसके कारण बीमारी ये होती है, तो ये जल में नाइट्राइट की इंफेक्शन होने के कारण होता है। पहला वाला विकल्प यहाँ पर सही विकल्प होगा, ठीक है। पचपन नंबर पर आइएगा, प्रश्न है कि निम्न में से किस अभिक्रिया में सबसे अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होगी। देखिए यहाँ पर देखिए आपका जो थर्ड आयनाइजेशन एनर्जी होता है, यहाँ से इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए ज्यादा एनर्जी देना पड़ेगा, चौथा वाला विकल्प सही होगा, ठीक है। छप्पन नंबर में पूछा गया है कि एक कार एक निश्चित दूरी की प्रथम अर्ध दूरी, यहाँ पर आपका चौथा वाला विकल्प बच्चों सही होगा। हरि सर यहीं सामने हैं और वो बता रहे हैं चौथा, ठीक है, फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट फिफ्टी सेवन में वह कौन सा ताप है जिस पर सेल्सियस और फॉरेनहाइट पैमाने का मान समान होता है? माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस कई बार कराया जा चुका है, तीसरा वाला विकल्प सही होगा। निम्नलिखित में से किसका प्रयोग प्रशीतन में किया जाता है? ठीक है, रेफ्रिजरेशन में किसका प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पर फ्रियॉन का प्रयोग किया जाता है, यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन का। तीसरा वाला विकल्प सही विकल्प होगा, ठीक है। नेक्स्ट 59 प्रश्न है कि एम्पियर घंटा मात्रक है, तो यहाँ पर जो आपका उत्तर सही होगा वो चौथा वाला विकल्प सही होगा, एनर्जी का यह मात्रक होता है, ठीक है। नेक्स्ट है अगला प्रश्न, एक दिष्ट धारावाही चालक के चारों तरफ उत्पन्न क्षेत्र होता है जहाँ ई तथा बी क्रमशः विद्युत क्षेत्र तथा चुंबकीय क्षेत्र को प्रदर्शित करते हैं। तो यहाँ पर आपका जो विकल्प सही होगा वो केवल बी, यानी कि आपका चुंबकीय क्षेत्र मैग्नेटिक फील्ड सही विकल्प होगा, ठीक है। इकसठ प्रश्न, प्रश्न है कि जंतुओं के वर्गीकरण के दृष्टिकोण से निम्न में से कौन से जंतुओं का समूह सही है? देखिए यहाँ पर यूप्लैक्टेला, स्पंजिला और साइकॉन, पहला वाला विकल्प सही होगा। ये तीनों जो होते हैं वो आपका पोरीफेरा से आते हैं, पोरीफेरा संघ के जीव होते हैं, ठीक है। पहला वाला विकल्प सही है। अमीबा है, अमीबा सिंगल सेल्ड प्रोटिस्ट होता है। तीसरा वाला विकल्प यहां पर बच्चों सही विकल्प होगा, ठीक है। तीसरा वाला विकल्प, ये सिंगल सेल्ड प्रोटिस्ट होता है, यूनिसेलुलर होता है, प्रोटिस्ट होता है, प्रोटिस्टा फैमिली से है, सही है। 63, 63 में पूछा गया है कि नाल तंत्र की उपस्थिति फाइलम विशिष्ट लक्षण होता है, तो ये बच्चों पोरीफेरा का होता है। पोरीफेरा में तीन प्रकार के नाल तंत्र, कैनाल सिस्टम, साइकॉन, ल्यूकॉन और एस्कॉन टाइप के पाए जाते हैं। दूसरा वाला विकल्प सही होगा, ठीक है। नेक्स्ट है अगला प्रश्न, प्रश्न है 64, लंबी वायु छिद्र युक्त अस्थियां तथा वायु थैलियों से युक्त फेफड़े किस वर्ग में पाए जाते हैं? तो पक्षी वर्ग में पाए जाते हैं, तीसरा वाला विकल्प सही है। लाभदायक कीट एपिस, ठीक है, एपिस इंडिका मधुमक्खी का नाम है, वैज्ञानिक नाम एपिस इंडिका, और वहां से ये हमारे लिए लाभदायक होता है, ठीक है। विषाणु के किस गुण से उसके अजीवित होने का आभास होता है? ये हमेशा बताया जाता है, मैं हमेशा जब भी ये बताता हूं तो ये बताता हूं जहां पर भी आपको क्रिस्टल वाला विकल्प मिले वो आपका विकल्प सही होगा, तीसरा वाला विकल्प सही होगा, ठीक है। नेक्स्ट है 67, 67 में पूछा गया है कि खेत में नॉस्टॉक की उपस्थिति सहायक होती है नाइट्रोजन चक्र में, ठीक है, नाइट्रोजन साइकिल के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, ठीक है। 68, 68 में पूछा गया है कि निम्न में से कौन ना तो प्रोकैरियोटिक है और ना ही यूकैरियोटिक है। तो देखिए प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक जो नहीं होगा वो एग्जैक्टली वायरस होगा, और वायरस है आपका देखिए टीएमवी, टोबैको मोज़ेक वायरस, चौथा वाला विकल्प सही है। किस दशा में गुणसूत्र की दोनों भुजाएं समान होती हैं? ये मैंने आपको जब मैराथन लिया था 12 तारीख को, वहां पर यह प्रश्न दिया था, इसका स्क्रीनशॉट भी आपको मिलेगा। यहां पर देखिए मेटासेंट्रिक दूसरा वाला विकल्प सही विकल्प है, ठीक है। नेक्स्ट है 70, प्रश्न है कि आत्मघाती थैली किसे कहते हैं? लाइसोसोम, बिल्कुल भी इसमें आपको टाइम नहीं लगा होगा, चौथा वाला विकल्प सही होगा, ठीक है। नेक्स्ट अगला प्रश्न 71 में, निम्न में से कौन सी आयरन की अयस्क नहीं है? देखिए नहीं है पूछा है, तो देखिए पिटेलाइट आपका सही विकल्प होगा, पेटालाइट आपका सही विकल्प होगा, ठीक है। 72 में आइए, 72 में पूछा गया है कि निम्नलिखित मिश्र धातुओं में से कौन सी अपने संगठन के दृष्टिकोण से सुमेलित नहीं है? बच्चों यहां पर देखिए, पीतल एकदम सही है, गन मेटल एकदम सही है, नाइक्रोम, नाइक्रोम गलत है बच्चों, नाइक्रोम में आपका आयरन नहीं होना चाहिए था। नाइक्रोम जो होता है वो निकल और क्रोमियम का मिक्सचर होता है, ठीक है, आयरन इसमें नहीं होना चाहिए था। देखिए निकल, आयरन और क्रोमियम ये स्टेनलेस स्टील का मिश्र धातु होता है, स्टेनलेस स्टील का मिश्र धातु होता है। तीसरा वाला विकल्प सही विकल्प है, ठीक है। नेक्स्ट है 73, 73 में पूछा है निम्न में से कौन सा यौगिक निर्जलीकरण अभिक्रिया में सबसे स्थायी कार्बोनियक, कार्बोनियम आयन होता देता है? तो बच्चों यहां पर आपका पहला वाला सही होगा, ठीक है, पहला वाला सही है। नेक्स्ट 74 में आइए, इमली में कौन सा अम्ल पाया जाता है? पहला है एस्कॉर्बिक अम्ल, दूसरा है सिट्रिक अम्ल, तीसरा है एसिटिक अम्ल और चौथा है टार्ट्रिक अम्ल, ठीक है। तो आपका यहां पर तीसरा वाला विकल्प सही हो जाएगा। प्रश्न है कि एल्किल हैलाइड्स में SN2 अभिक्रिया के निम्न में से अभिक्रियाशीलता का सही क्रम होगा। तो यहां पर बच्चों आपका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा R I, R B R, R C L, R F, यानी कि चौथा वाला विकल्प, ठीक है, चौथा सही है, ठीक है। नेक्स्ट आइए अगले प्रश्न पर 76, चार कोष्ठीय हृदय कई बार बताया जा चुका है पक्षी तथा सरीसृपों में, सॉरी स्तनधारियों में, तो दूसरा वाला विकल्प सही हो जाएगा, दूसरा वाला। 77, 77 ने पूछा है कि स्तनधारी वर्ग के वर्ग के निम्न में से कौन से गण यानी ऑर्डर के सभी जीव पूर्ण रूप से जलीय होती हैं? तो सिटेसिया, सिटेशिया यानी कि पहला वाला विकल्प सही विकल्प है, पहला वाला, ठीक है। नेक्स्ट, नाखून, पंजा, खुर और सींग ये एपिडर्मिस से बनता है, दूसरा वाला विकल्प सही होगा। निम्न में से कौन सा विटामिन रक्त का थक्का जमाने के लिए? तो विटामिन के, पहला वाला विकल्प यहां पर सही है। आइए स्क्रीनशॉट लेते रहिएगा, अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है 80, खुदाई करने की आदत वाले जीव कौन सा अनुकूलन बताते हैं? तो फसोरियल एडॉप्टेशन बताते हैं, तीसरा वाला यानी कि तीसरा खननी अनुकूलन सही है। एट्रोपा बेलाडोना किस भाग से प्राप्त होता है? ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, लेकिन हम लोग यहां पर जड़ मान करके चल रहे हैं, रूट से प्राप्त होता है, लेकिन फिर भी यहां पर तीसरा वाला विकल्प को लेकर के थोड़ा बहुत डिस्कशन है, ठीक है। तो वो तीसरा भी आयोग इसमें सही मान सकता है, लेकिन एग्जैक्टली जो ज्यादा चांसेस है वो है आपका जड़ यानी कि पहला वाला ऑप्शन। जूट प्राप्त होता है तो जूट बच्चों कार्कोरस कैप्सुलेरिस से प्राप्त होता है, चौथा वाला विकल्प सही होगा। पटशन, पटशन यहां पर इसका कार्कोरस कैप्सुलेरिस, यहाँ पर विकल्प सही है। कपास किससे प्राप्त होता है? गॉसिपियम का इसका नाम ही वैज्ञानिक नाम है गॉसिपियम। दूसरा वाला विकल्प सही होगा। कंपोजिटी में जो पुष्प होता है वो कैसा होता है? इपिगाइनस होता है। पहला वाला ऑप्शन सही होगा। इपिगाइनस यानी जायांगोपरिक होता है। पहला वाला विकल्प सही है, ठीक है। 85 85 में पूछा गया है कि कोकीन प्राप्त होता है पहला एट्रोपा से, दूसरा कैनेबिस से, तीसरा एरिथ्रोजाइलम पौधे से, चौथा पॉपी पौधे से, एरिथ्रोजाइलम से, ठीक है। पचासी का तीसरा वाला विकल्प सही है। निम्न दर्पणों में से वाहनों के अग्रदीपों में किसका प्रयोग किया जाता है? अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। पहला वाला विकल्प सही है। 87 स्क्रीनशॉट लेते रहिएगा। 87 पूछा है कि एक पदार्थ की प्रतिरोधकता ताप बढ़ाने पर घटती पाई गई है, तो वो कौन सा है? सेमीकंडक्टर होगा, और सेमीकंडक्टर इसमें कौन सा है? सिलिकॉन है। पहला वाला विकल्प सही होगा। देखिए दोस्तों, किसी भी पदार्थ की प्रतिरोध प्रतिरोधकता जो रेजिस्टिविटी होती है वो ताप बढ़ाने पर बढ़ती है, लेकिन सेमीकंडक्टर की घटती है। पहला विकल्प सही होगा। 88 में आइए। 88 में पूछा है कि निम्न में से कौन सा ग्राफ किसी पिंड के स्वतंत्र गति से गिरते हुए त्वरण एवं समय टी को दर्शाता है? तो हरीश सर इसका बताएँ कौन सा होगा। दूसरा वाला विकल्प यहाँ पर हरीश सर ने कहा है, एकदम सही विकल्प है, ठीक है। नेक्स्ट 84 सॉरी 89 89 में पूछा गया है कि एक केबी यानी एक किलोबाइट किलोबाइट बराबर होता है 1024 बाइट के ना। दूसरा वाला विकल्प सही है। निम्नलिखित में से किसकी आवृत्ति अधिकतम होती है? एक्स किरणों की। तीसरा वाला विकल्प सही होगा। रेशम की कीड़े का पालन करना सेरीकल्चर, चौथा वाला विकल्प सही होगा, ठीक है, सेरीकल्चर। नेक्स्ट 92 92 में पूछा है श्वसन केंद्र मेडुला होता है, मेडुला आपका सही है, तो ये दूसरा वाला विकल्प सही है। हेनले का लूप उत्सर्जन बता चुका हूँ। निम्नलिखित में से कौन सा मनुष्य के शरीर का ब्लड बैंक प्लीहा यानी स्प्लीन को, स्प्लीन को बोलती हैं, स्प्लीन को बोलती हैं, ठीक है। स्क्रीनशॉट लीजिए, अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। 95 में पूछा है कि पॉलिप और मेडुसा, पॉलिप और मेडुसा शरीर के वैकल्पिक रूप संघ के जंतुओं में पाए जाते हैं, तो सिलेंट्रेटा में पाए जाते हैं, निडेरिया में पाए जाते हैं। पहला वाला विकल्प सही है। देखिए एन ओ पी तथा एस के विद्युत ऋणात्मकता का मान, अब कह दीजिए कि इसको भी नहीं पढ़ाए हैं। नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, फास्फोरस और सल्फर में, तो दोस्तों मैं इसको याद करने का तरीका बताया था, phone calibre I S C P H, याद आया आपको? देखिए ये था F O N C L B R iodine, sulphur, carbon, phosphorus और हाइड्रोजन। तो देखिए सबसे ज्यादा यहाँ पर किसका है? ऑक्सीजन का है सबसे ज्यादा, ठीक है। ऑक्सीजन के बाद किसका है? नाइट्रोजन का है। नाइट्रोजन के बाद किसका है?
सल्फर का है, ठीक है, सल्फर का है। और सल्फर के बाद किसका है? फास्फोरस का है, ठीक है। और ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, सल्फर, फास्फोरस, ठीक है। तो देखिए कहां पर दिया गया है, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, सल्फर और फास्फोरस। ये तीसरा वाला विकल्प बच्चों सही विकल्प होगा, तीसरा वाला विकल्प, ठीक है। देखिए ऑक्सीजन का कितना होता है? तीन दशमलव पांच होता है, नाइट्रोजन का तीन होता है, क्लोरीन का तीन होता है, ब्रोमीन का दो दशमलव आठ होता है, आयोडीन का दो दशमलव पांच, सल्फर का दो दशमलव पांच, कार्बन का दो दशमलव पांच, फास्फोरस का दो दशमलव एक, हाइड्रोजन का दो दशमलव एक। ये सारी चीजें आपको याद कराई जा चुकी हैं और यही सेम टू सेम प्रश्न आपको प्रैक्टिस में भी दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट है एट्टी नाइनटी सेवन, ठीक है। राम आसरे अमीगो ने बोला है कुछ भी नहीं आया है। तो देखिए मैं दिखा दूं कि रहने दूं, ये दिखाई देगा इनको? देखिए सेम प्रश्न बच्चों आपको अगर ये दिखाई दे रहा हो, और पास में लेकर जाओ, दिखाओ कैमरे के पास, ठीक है। सेम यही प्रश्न मैं कराया हूं और आप ऐसी बात कर रहे हैं सेम एग्जैक्टली। अगर आपको दिखाई दे रहा हो तो प्लीज आप देख लीजिए। ऐसे बहुत सारे प्रश्न मैं कराया हूं। ऐसा मैं ये कह सकता हूं कि प्रश्न आपके आउट ऑफ सिलेबस थे, मैं इसकी बात मानता हूं, लेकिन कम से कम आठ से नौ प्रश्न मैं ये मानता हूं कि ये आउट ऑफ सिलेबस थे। बाकी सारे के सारे प्रश्न मैं आपको क्लास में पढ़ाया हूं, उसका पूरा प्रूफ दे दूंगा, ठीक है। तो मैं केवल अपनी बात नहीं कर रहा हूं, ये मेरा भाई फिजिक्स का जो भी, मैं फिजिक्स के प्रश्न कम आए थे, लेकिन जो भी आए थे वो सारे के सारे प्रश्न पढ़ाए गए हैं।
मैं मैं पढ़ाते समय भी जब मैं पढ़ा रहा था तो बच्चे कह रहे हैं सर न्यूमेरिकल्स कराइए।
हम दोनों लोगों ने एकदम बोलिए।
मैंने कहा था कि बबुआ न्यूमेरिकल्स नहीं आएगा, और जो आया था आप किए कि नहीं, किस तापमान पे सेल्सियस और फ़ारेनहाइट दोनों बराबर होते हैं, एक बार नहीं चार बार बताया हूं, आए थे कि नहीं बताइए। क्या करेगा आदमी यार, साइंस में मतलब हम लोग डिटो एकदम साइंस में मैच नहीं कर सकता चीजें कि एकदम विकल्प भी मैच कर।
और दूसरी चीज आप अरे मैच नहीं, मैच किया है भाई, ये जो ये प्रश्न है एकदम हूबहू आया हुआ है, कैसे कहा जा सकता है। तो खैर ये आपकी बातें हैं, आप कुछ भी बोल सकती हैं। और आपने जो है बेस्ट ऑफ लक आप सभी को। चंद्रा इंस्टीट्यूट हमेशा ये प्रयास करता है कि उसके सारे छात्र सफल हों और इसके लिए चंद्रा इंस्टीट्यूट पूरा मतलब एड़ी चोटी का जोर लगाता है, ठीक है। ये बात और है, आप ही जरा सोचिए अगर आप में से कोई ऑनलाइन छात्र होगा तो जब मैं ये कहता था कि हाइब्रिडाइजेशन मैं पढ़ा दूं, लेकिन मैं पढ़ाया हाइब्रिडाइजेशन जानबूझ करके पढ़ाया, ठीक है, पढ़ाया कि नहीं पढ़ाया, प्रैक्टिस भी करवाया हाइब्रिडाइजेशन का और आया प्रश्न वहाँ से, ठीक है। तो आप पीछे पड़े थे कि नहीं आपको जो है विकलांगता पढ़ना है, आपको फसल उत्पादन पढ़ना है, आप उसके चक्कर में पड़े थे। एक तरीका होता है पढ़ने का, उसके लिए आप सभी लोग परेशान ना हो, तनाव ना ले, मेरिट ज्यादा हाई नहीं आने वाली है, सिलेक्शन होगा। ऐसे कई बच्चे फोन भी किए आज कि सर मतलब बहुत अच्छा लगा, मैं आपको अब उस पर ज्यादा मैं बोलूँगा नहीं क्योंकि आप लोगों ने तो एकदम ठान ही लिया है केवल ये कहने के लिए कि कुछ नहीं आया है, ठीक है। खैर देखिए, असत्य कथन आपको बताना है। पहला है वायुमंडल में उपस्थित ओजोन परत, ये बिल्कुल सही है। अम्लीय वर्षा ये भी सही, कीटनाशक मृदा प्रदूषण ये भी, चौथा विकल्प आपका यहाँ पर सही होगा, ठीक है। चौथा ये असत्य है। ये देखिए 98, 98 में पूछा है कि एक्स ई एफ से, एफ सिक्स में एक्स का संकरण क्या होगा, S P three D three होगा। देखिए कैसे, ये भी कराया हूँ, ये देखिए मैं इसको भी कराया हूँ, ठीक है। देखिए तरीका था, मैंने कहा था कि आप निकालिए वन बाई टू निकालने के लिए एक बटा दो निकालना है, number of valence electron on central atom, यहां पर जेनॉन जो होता है वो सेंट्रल एटम होता है आठ, और नंबर ऑफ मोनोवैलेंट एटम कितना है छह, आठ छह चौदह जोड़ देंगे और दो से डिवाइड कर देंगे, सात आएगा, सात आएगा तो S P three D three hybridization होगा, चौथा वाला विकल्प सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है अगला प्रश्न, निम्नलिखित तत्वों की बढ़ती हुई विद्युत ऋणात्मकता का सही क्रम है। लिथियम है, मैग्नीशियम है और आपका बेरिलियम है, कार्बन है। तो यहाँ पर बच्चों आपका जो विकल्प सही होगा वो दूसरा वाला विकल्प सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है निम्न अभिक्रिया में उत्पाद X है और ये अभिक्रिया करता है F E B R three की उपस्थिति में, तो क्या बनाता है? यहाँ पर आपका विकल्प बच्चों जो सही होगा वो तीसरा वाला विकल्प सही हो जाएगा, ठीक है, तीसरा। नेक्स्ट अगला प्रश्न है 101, 101 में पूछा है कि ताम्र डिस्क में छिद्र, यदि डिस्क को गर्म किया जाए तो छिद्र का आकार क्या हो जाएगा? तो गर्म करने पर छिद्र का आकार क्या हो जाएगा? बढ़ता है,
हाँ इसका बढ़ेगा
ठीक है, दूसरा वाला विकल्प सही होगा। एक न, ये एकदम बताया गया है एक नैनोमीटर तुल्य होता है दस के पावर माइनस सात सेंटीमीटर, ठीक है, सेंटीमीटर में दिया है तो माइनस सात हो जाएगा, ठीक है, मीटर होता तो माइनस नौ हो जाता, ठीक है।
सात से ये भी मैं
चलिए नेक्स्ट, उष्मीय ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कौन सी युक्त परिवर्तित करती है? तो यहाँ पर आपका थर्मोकपल यानी कि ताप तापीय युग्म पहला वाला विकल्प सही हो जाएगा। नेक्स्ट है अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा असंरक्षी नॉन कंजर्वेटिव फोर्स है? तो श्यान बल, यानी कि तीसरा वाला विकल्प सही है। शेर की दहाड़, ये तो मैं मतलब जब श्वसन पढ़ाता हूं तो मैं भी आपको उदाहरण, शेर की दहाड़, मच्छर की भिनभिनाहट याद आया। तो शेर की दहाड़ जो होती है उसकी तीव्रता बच्चों अधिक होती है और उसका तारत्व जो होता है वो कम होता है। तो अधिक तीव्रता कम तारत्व, पहला वाला विकल्प सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट है एलिजा, एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे में हम एंटीजन एंटीबॉडी की परस्पर अभिक्रिया करवाते हैं, चौथा वाला विकल्प सही होगा। Beta toxin gene C R Y होता है, दूसरा वाला विकल्प सही होगा। ठीक है, 108वां प्रश्न, प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया में ऑक्सीजन जरूरी नहीं होती? तो ऑक्सीजन जरूरी नहीं है प्रकाश संश्लेषण के लिए। रिएक्शन आपने लिखा होगा six C O two S two O Gibbs glucose, वो सारी चीजें, दूसरा वाला विकल्प सही है। कवक मूल सहोपकारिता का उदाहरण है, म्यूचुअलिज्म का उदाहरण है, चौथा वाला विकल्प सही होगा, कवक मूल माइकोराइजा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, अगला प्रश्न, डीनाइट्रिफिकेशन के लिए जिम्मेदार कौन है? तो यहां पर स्यूडोमोनास और थायोबैसिलस होगा, पहला वाला विकल्प सही है। ठीक है, बस हो गया क्या? ठीक है, तो ये था आज का ये, और आपसे हरी सर भी कुछ बात करेंगे।
सभी भाई बहनों को बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए मेरे भाई आ, मैं आपसे पहले भी बोला था और अब भी मैं बोल दूं, हम लोग केवल कॉन्सेप्ट पढ़ा सकते हैं। जो क्वेश्चन बनता है, अब क्वेश्चन एग्जामिनर कैसे घुमाता है ये मतलब एग्जामिनर के ऊपर डिपेंड करता है। मतलब कभी-कभी संजोग होता है क्वेश्चन हमारे फंस जाते हैं, लेकिन मैंने आपको बार-बार पढ़ा कहा है कि आपको किताबें पढ़नी पड़ेंगी, आपको प्रैक्टिस सेट लगाना पड़ेगा। आप लोग जब मैं प्रैक्टिस सेट देता था तो आप लोग कहते थे सर फिजिक्स का क्वेश्चन जो है कि आप जूनियर लेवल का नहीं लेकर आए हैं। ये बताइए कौन सा ऐसा आपके न्यूमेरिकल्स आ गया जिससे आपको प्रॉब्लम हुई? सारे थ्योरेटिकल क्वेश्चन मैं आपको बार-बार बोल रहा था कि जहां पे चारों सब्जेक्ट हो जाए, मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इसमें से किसी एक या दो को टॉप बना देगा और एक को नॉर्मल कर देगा। शायद अगर फिजिक्स टॉप होती तो शायद सभी बच्चे रोते, है ना। लेकिन बहुत आसान क्वेश्चन थे और आप लोगों ने किया भी होगा। तो चलिएगा, हम लोग भी मेहनत किया, ऐसा नहीं कि हम लोगों ने आपके साथ मेहनत नहीं किया है, मेहनत किया है भाई। अगर आप लोगों का सपोर्ट नहीं रहता तो कैसे काम होता। तो चलिएगा, सभी भाई बहनों को बहुत बहुत धन्यवाद। और हम लोग मेहनत इसी उम्मीद से करते हैं कि जितने भी हमारे भाई बहन हैं सब सफल हों, ठीक है। तो आप मेरे को ब्लेम करिए, हम आपके ऊपर ब्लेम करें, आपका भी तो कुछ कर्तव्य है कि आप भी कुछ पढ़ाई करिए भैया, हम क्या करेंगे, ठीक है। हम लोग केवल आपको गाइड कर सकते हैं, हम एक साधन है आपको, हम सिलेक्शन मतलब कि हम आपको क्या कर सकते हैं, गाइड कर सकते हैं, अच्छे कंटेंट प्रोवाइड करा सकते हैं। और इससे मतलब इससे ज्यादा आप हमसे क्या चाहते हैं? ऐसा कुछ नहीं है मेरे भाई, हम लोग टीचर हैं और टीचर का काम है पढ़ाना मेरे दोस्त। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू मेरे भाई। कुछ भी बोलने से पहले आप लोग सोच लिया करिए कि आप बोल क्या रहे हैं, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू।
बंद करना है क्या? तो दोस्तों एक बार फिर से आप सभी को सफलता की बहुत बहुत शुभकामनाएं। May you all rise higher and higher and achieve the noblest ends of human life. ठीक है, तो thank you, thanks a lot.